कल जो होने आला मुकाबला वर्ल्ड कप का है दोस्तों वो है पाकिस्तान वर्सेस साउट आफ्रिका के बीच और यहाँ पे जैसे कि मैं आपको हाइलाट करके दिखा देता हूँ यह वो मैच है जिसकी 10 ट्री मिलियोन की टीम्स में आपको दिखाने आला हूँ दोस्तों अगर आपको बैकप्स आड करके दिखाने है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दीजे आपको बैकप्स के आड करके दिखाने है या नहीं दिखाने दोस्तों जैसे कि मैंने मैच को हालेट करके दिखाते आता है वही दोनों में से कहीं पर भी एक पर क् तो दोस्तो अफकोस जैसे कि आप देख पारे मैंने दस टीम्स यहाँ पर अल्रेडी बना के रख दी है जिस पर मैं माई टीम पर क्लिक करके सबी टीमें आपको प्रिव्यू करके दिखाने आलो किस-किस को लेना है किस-किस को छोड़ना है क्याप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाना है सब बाते में आपको बताने आलो लेकिन इससे पहले कि आप वीडियो में खो जाए आप से ही रिक्वेस्ट जरू करूँगा कि आपने मेरे चाइनल को अगर आप तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लिजे साथे साथ बेल आइकोन को प्रेस करके आल पर भी क्लिक करना ना भूले ताकि ऐसे वीडियो आप तक पोश्टे रहे हो आप अच्छे से हरनी करते रहे चले वीडियो को शुरू कर लेते हैं माय टीम पर क्लिक करके पहली टीम आपको प्रिव्यू करके दिखा देता हूँ सबसे पहले अगर देखेंगे तो कीपिंग में अगर इतने जबर्दस तीन आप्शन है दोस्तों इन तीनों में से किसको ले किसको छोड़े काफी ज़्यादा बड़े आप कोश्चन है कॉंटन डिकॉक, हैंडरिक क्लासेन और यहाँ पर मोहमद रिजवान तीनों की तीनों इतने बेस्ट खेल रहे हैं दोस्तों कि इन तीनों में से किसको छोड़ पाना काफी मुश्किल फैसला है तो इसलिए पहली टीम में मैं तीनों को साथ में ले ले रहा हूँ कॉंटन डिकॉक की बात करूँ तो तीन शतक हो चुके एक क्लासेन की बात करूँ तो अतनी धुआदार वल्ले बाजी कर रहे है कि सबसे ज्यादा स्ट्राइक रेट मेरे खाल से वर्ल्ड कप में इनिका रहेगा और मुमद रिजवान तो हर मैच में जबबदस खेल रहे है तो इसलिए तीनों को ले रहा हूँ बाबर आजम को इस टीम में रखूँगा वैंडर दुसेन और शफिक भी अच्छा खेल रहे है तो इनको भी मैं इन तीनों में लेने आला हूँ उसके बाद अगर बात करूं मरकरम और मारको जांसन भी मेरे पास रहने आले दोस्तों और इसके बाद मैं शादाब को भी लेने आलो क्योंकि शादाब ने भी लास्ट मैच में 40 रनों के एक अच्छी पारी खेली थी और गेन बाजी भी अच्छी कर लेते तो इसलिए इनक भी ले रहा हूँ कगिसो रबाडा और साइन अफ्रे दी यह दोनों भी काफी अच्छे फॉर्म में है तो इन दोनों को भी साथ मिलेना जरूरी है तो कुल मिला के जबबरतस टीम बने आले हैं हमारी और कांटन डिकॉक को क्याप्टन और बाबर आजम को वाइस क्याप्ट बना रहा हूँ अगर आप किसी और को बनाना चाहिए या फिर उल्टा भी करना चाहिए तो आप कर सकते बाबर आजम को क्याप्टन और डिकॉक को वाइस क्याप्टन भी आप बना सकते हैं लेकिन मुझे लगता है इसी तरस रखना जादा बेतर होगा इस टीम को चाहे ग् बात करूं दोस्तों तो यहाँ पर आपको दिखाना चाहूंगा मैं फिर से डिकॉक क्लासेन और मुहमद रिजवान तीनों को साथ में लेई रहा हूँ लेकिन इसके बाद मेरे पास वैंडर दुसेन है आई हक को मैं ले लिया है तो यहाँ पर कुछ चेंजेस मैंने किया है और शफिग भी मेरे पास ज़रूर रहने आले हां यहाँ पर मैंने बावर आजम को ड्रॉप किया है जिया दोस्तों बावर आजम मैंने जैसे की पहले भी बता है कि मिला जुला परफॉरमेंस से कभी अच्छा खेल रहे कभी नहीं खेल रहे तो इसलिए मैं इस टीम से उनक तो इसलिए आपर उनको भी मैस्टीम में जरूर रखूंगा और आपर हैसे हैरिस रौफ को मैस्टीम में रखूंगा आज गेन बाच क्यूंकि दोस्तों इन पर थोड़ा दबाव जादा रहेगा क्यूंकि थोड़ा मार खा रहे है विक्टे मिल रहे लेकिन इनको मार पड़ तो मुझे लगता है कि ये भी अच्छा पर्फर्मस कर सकते है यहाँ पर हैनरिक क्लासें को हम लेंगे और इनको क्याप्टन और वाइस क्याप्टन न बनाए जाया ऐसा थोड़ा होना मुश्किल है तो यहाँ पर मैं उनको क्याप्टन और रिज्वान को बनाना चाहोंगा क्योंकि दोस्तों जबबरदस फॉर्म में है ये बंदा और काफी जबबरदस ट्राइक रेट से खेल रहा है तो इसलिए इन दोनों को मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन मनाया आप उल्टा करना चाहे मतलब रिजवान को कैप्टन और क्लास एन को आइस कैप्टन तो भी कोई और अगर आप इस टीम में इसी तरसे भी रखते है तो और 10 से भी जादा टीम में बनाते तो आप कही न कहीं उल्टा भी कर सकते हैं दोस्तों काफी जबबरदस टीम है और यहाँ पर सिर्फ अगर बाबर आजम को छोड़ दिये जाए तो पूरी तरसे खतरनाक टीम है तो म तीसरी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर आखिरकार मैं रिस्क लेने जा रहा हूँ सिर्फ कॉंटन डिकॉक और मुहमद रिज्वान को ही इस टीम में लेने वालों क्योंकि दोस्तों क्लास एन बन्दा है जबबरदस खेल भी रहा है लेकिन कब तक इतने अच्छ फार्म मे हमें होगा तो इसलिए मैंने ये भी आपको एक ओप्शन दिखाया है अगर आप ना भी करना चाहे तो कोई प्रब्लम नहीं शफिक को अकेले को बल्ले बाजी में मैं रखने वाला हूँ क्योंकि मेरे पास ओप्शन ही काफी ज़ादा है यहाँ पर मैं दिखा दू आपको तो मैं यहाँ पर फिर से मर्करम, शादापकान और मारको जांसन तीनों के साथ जा रहा हूँ जैसे क्या आप देखी पा रहे है और घेनबाजी में मैं महाराज, केशो महाराज, रबाडा, आफरेदी, यहाँ पर गोटजी, कोटजी और हैरिस रॉफ मतलब दोस्तों इतने जबदस गेनबाज यहाँ पर इस पूरी डोनों टीम होँए, कि एक को भी मतलब हम सोचेंगे कि इसको ले या उसको ले, इसके ले या उसके ले, तो यहाँ पर कुछ ना कुछ कॉम्बिनेशन बनाना काफी मुश्कील है, तो यहाँ पर इसी लिए इस तरह का जितने वाली टीम मिल रहे है, तो मुझे लगता है, यह तिम आपको सिर्फो सिर्फ ग्राड़ी या बड़ी लिक के लिए यूज़ करनी है, स्मॉल लिक के लिए यूज़ नहीं करे, तो बेटर होगा, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है, यूज़ कर सकते हैं, तो जबर्दस मापकी जगह विकेड़ भी जबर्दस ले रहें तो यहां पर इन तोनों के साथ जाना लिवाइधे मन सावित होगो और कासी टेम के बाथ करेंने जाहएं को अपन पर खुए वाफ्त सकते हैं जैसे कि शाफिक alma पर याजन Wiki को ८्ये member तो यहां पर मैं और भी जादा रिस्क लेने जा रहा हूँ सिर्फ कॉंटन डिकॉक के साथ जा रहा हूँ आज बाट कीपर बात करें तो मैंने यहां पर हैंडरिक क्लासेन और मुहमद रिजवान दोनों को ड्रॉब कर दिया है हो सकता है दोनों आज अच्छा परफॉम ना करें तो यह भी एक उप्शन यूज करने में कोई हर्ज नहीं है अब बात करें बाबर आजम वैंडर दुसेन और आई हक थोड़ी अलग बल्लेवाजी मैं आपर लेना जा रहा हूँ हटके तो अगर बात करूँ तो दो जो कीपर ड्रॉब किये उसका सबसे ज़्यादा फाइदा हमें करा लेना है तो मार्क रम आई एहमद शादाब खान मार्को जांसन चार ओल्रॉंडर को हमें लेना होगा क्योंकि चार ओल्रॉंडर हम लेंगे तो हमें बैटिंग और बालिंग में चार ओप्शन मिलना होगा है मतलब दोनों में यहाँ पर यह हमें पॉइंट दे सकते तो हो सकता है यह उनसे भी जादा पॉइंट दे दे तो यही पर हमारे यह पॉइंट वसुल हो सकते तो इसलिए मैंने इन चारों को साथ में लिया है एच अली को ले रहा हूँ, साइन अफरेंदी को और गोटजी को भी फिर से ले रहा हूँ क्योंकि गोटजी की बात करूँ तो इनको एक मैश ड्रॉप किया गया है इसके बावजूद इन्होंने चार या पाच मैशेस में दस विक्टे हासिल कर चुका है तो काफी तेजी से विक्टे ले रहा है दोस्तों तो इसलिए इनको भी रखना काफी फाय देमन रहने वाला है अब बात करूँ तो यहाँ पर मैंने मारको जांसन को कैप्टन और यहाँ पर देख सकते हैं मारकरम को वाइस कैप्टन बनाने जा रहा है आप चाहें उल्टा करना तो ज़रूर कर सकते हैं Mark Augen還 Captain Marko Janson को Vice Captain भी आप बना सकते हैं लेकिन अगर इसी तर से रखते हैं इस टीम में तो कही ना कई इस तर से उल् Ear turn जोड़ी जो मैं बोला हूँ वो आपको 10 से ज़ादा टीम में बनाते हैं तो कही ना कई ज़रूर लगा दीजिया फाइदा हुने के काफी जादा चांसे से ये टीम मी काफी अलग है लेकिन फिर से कौंगा ग्रैंड लिग और बड़ी लिग के लिए ही यूद करेंगे तो जादा फाइदा होगा स्मॉल लिग के लिए थोड़ा फायदा कम होने के चांसे से चलिए इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते और पाचवी टीम हमको देख लेने किस तर से मैंने बनाई है पाचवी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं मुहमद, रिजवान, अकेले को में ले रहा हूँ हर एक वो आप्शन में आपको देना चाहता हूँ दोस्तों जिससे आप ग्रांड लिग जीच सके तो इसलिए मैं थोड़े रिस्की लेकिन चेंजे जरूर करता जाता रहता हूँ जिससे आपको काफे फायता हो सकता है रिजा हैंडेक्स एक अच्छी इनिंग खेली थी उसके बाद पिछला मैच ठोड़ा खराब गया है बाबर आजम, वैंडर, दुसेन, आयहक और शाफिक मतलब इस तरह से पाच बल्ले बाज ले रहा हूँ इन दोनों को तो मतलब ड्रॉप करना काफी मुश्किल है तो इसलिए यहाँ पर इस तरह से करूँगा रबाडा, साइन अफ्रेदी और हैरेस रफ मतलब जो टॉप डोनों टीमों के अगर तीन टॉप बल्ले गेनबाज निकालने है तो यही तीन जनबाज रहने वाले तो इसलिए यहाँ पर इन टोनों का साथ जाना काफी फायदे मन साबित हो सकता है तो कुलमिला के जबदस टीम है यहाँ पर मौमद, रिजवान को क्याप्टन और वैंडर, दुसेन को वाइस क्याप्टन बनाने जा रहा हूँ लेकिन दो की पर गायब होने के वज़े से थोड़े रिस्की है तो मुझे लगता है यह तीम भी ग्राइड लिक के लिए और बड़ी लिक के लिए तो ज़रूर यूज कर सकते स्मॉल लिक के लिए यूज करनी नहीं करनी मैं आप पर छोड़ता हूँ क्योंकि यहाँ पर मुझे लग रहा है कि यह तीम अच्छी खासी है लेकिन मैं डिसाइड नहीं कर पा रहा हूँ कि स्मॉल लिक के लिए भी यूज कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं इस टीम को भी क्लोज करते हैं छटी टीम हमें देख ले नहीं है चटी टीम की बात करूँ तो यहाँ पर क्लास एन को अकेले को ले रहा हूँ हो सकता है आज मतलब कल की जो मैच है डिकॉक और रिजवाद दोनों फेल हो जाए और क्लास एन सबसे बड़ी आप पर्फॉर्मस करें तीनों की पर्स में तो दोस्तों यह तो मैं जरूर कहना चाहूँगा कि क्लास एन को अकेले को लेने का फैसला 99% लोग नहीं करेंगे तो इसलिए 1% में अगर आप रहते हैं और सच में अच्छा पर्फॉर्म कर जाते हैं सबसे जाता फायदा किसे होना आपको होना तो इसलिए इस तर से यहाँ पर मैंने इनको ही लिया है इसके बाद डेविड मिलर, माबर आजम, वैंडर, दुसें, तीन अच्छे मापकी जगा शाफिक इस तर से चार अच्छे खासे बल्लेबाद मेरे पैस रहने होले जो की काफी बढ़िया पर्फॉर्मस कर सकते है इसके बाद मेरे पास और एक मतलिप सर्प्राइजिंग मुव में प्रफॉर्म, आए, एहमद, शादाप खान और मारको जांसन, चारो अल रोंडर को में यहाँ पर वापस ले रहा हो, जो की बैटिंग और वालिंग दोनों में आपको डबल पॉइंट दिला सकते हैं, तो इसलिए आपर ऐसा किया है, अब कंगिसो रबाडा और साइन अफ् प्लियर हम सबको पता है, तो इसलिए इनको वाइस कैप्टन बनाने जा रहा हो, कुल मिला के टीम तो काफी अच्छी है, लेकिन काफी जादा रिस्की है, तो इसलिए इस टीम को भी सिर्फ उसर्फ ग्रैंड लिक के लिए सजेस्ट करूँगा, मैं स्मॉल लिक के लिए सज आट्वी टीम की बात करें, तो यहाँ पर फिर से डिकॉक, हैंडिक क्लासे, मुहमद रिजवाद, तीनों को साथ में मैंने वापस ले लिया है, उसके बाद डेविड मिलर, बाबर आजम, शकील और शफिक, इस तरह से चार अच्छी खासे बल्लेबाज मैंने आपर ले लि आए, तो हो सकता है, यह दोनों जबदस परफोर्मेंस करें, तो इसलिए इन दोनों को साथ में लिया है, तो कुल मिला कि यह भी टीम काफी जबदस थे, और मरक्रम इस टीम के कैप्टन रहना ले है, शफिक इस टीम के वाइस कैप्टन रहेंगे दोस्तों, लेकिन आप फि या चीज रहेंगी, यह बैटिंग और बॉलिंग दोनों में हमें पॉइंट दे सकते, तो इसलिए यहाँ पर यह एक एक इक्स्ट्रा पॉइंट हमें मिल जाता है, तो इसलिए मैंने इनको कैप्टन बना है, और शक्य फिक को वाइस कैप्टन बना है, फिर भी अगर आप चाहे तो चेंज भी कर सकते है, या फिर उल्टा करना चाहे तो उल्टा भी कर सकते है, यहाँ पर भी मुझे लगता है कि यह टिम भी काफी बढ़िया है, तो ग्राड लीग बड़ी लीग और स्मॉल लीग टीनों के लिए काफी अच्छी टीम है, फिर भी अगर आपको हमें देखनी है, आठवी टीम के बात करूँ तो यहाँ पर मैं कॉंटन डिकॉक और मोहमद रिजवान, दोनों को साथ में ले रहा हूँ, दोस्तों, दोनों को साथ में लेना, फाय देमन सावित हो सकता है, हाँ, हैंडिक क्लासेन को डॉप करने का मेरा जो डिसीजन है, वो इसलिए आपर इस तरह से भी करना कुतना नुक्सान दाहिक नहीं रोगा, उसके बाद हैंडिक्स मेरे पास रिजा हैंडिक्स रहेंगे और बाबर आजम भी मेरे पास जरूर रहेंगे, मरकरम को मैं इस टीम में जरूर रहेंगे, मारको जांसन को भी इस टीम में जरूर रह दो तीनों की टीनों बेस्ट है दोस्तों आप जरूर तीनों के साथ चाह सकते उसके बाद मेर पास फिर से इस टीम में देखेंगे तो केशव महाराज है हसन अली है गोट्ची को भी ले रहा हूँ और हैरिस राउफ को ले रहा हूँ तो यहाँ पर थोड़ा अलग डिसीजन यह है कि मैंने साइन अफ्रेदी को ड्रॉप रखा है वो भी एक बंदा है बतलब अच्छा है लेकिन हर मैच में अच्छा पर्फर्म करें जरूरी नहीं तो इसलिए एकाट टिम में उनको भी ड्रॉप कर सकते है तो इसलिए थोड़ी हट के गेन बाजी आपर मैंने लिये यहाँ पर उल्टा करने चाहे तो जरूर कर सकते है रिजवान को कैप्टन और डिकॉक को वाइस कैप्टन भी आप बना सकते है कुलमलक है जबदस टीम है मुझे लगता है कि ग्रैंड लीग हो बड़ी लीग हो स्मॉल लीग हो किसी भी लिग के लिए यूज करने में मुझ यह तो कोई प्राब्लम नजर नहीं आ रहा है फिर भी आप सोच समझ के यूज कीजिएगा इस टीम को भी क्लोज करते है नववी टीम हमें देख लेनी है नववी टीम की बात करू तो सबसे अलग टीम है दोस्तों क्लासेन और रिजवान दोनों को ले रहा हो और कॉंटन खान किसी और को मैं इस टीम में नहीं लूँगा जिसकी वज़े से मेरे पास ऑप्शन बने है चार एल विल्यम्स ने पिछली मैच में पहली मैच में अच्छा पर्फरमंस केया है तो इसलिए इनको भी एकार टीम में तो हम में कम से कम ज़रूर रखने की सला दूँगा जा साइन अफरेदी को इस टीम का कैप्टन गोडजी को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हो क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बता है गोडजी ने भी तक इस सीरीज में एक मैच में ड्रॉप होने के बावजुद दस विक्ते ले चुके हैं तो यहां पर इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना काफी मतलब फाइदा हो सकता है अगर बात करें तो उल्टा भी करना चाहे तो आप जरूर कर सकते साइन अफरेदी को वाइस कैप्टन गोडजी को क्याप्टन भी बना सकते लेकिन मैं इसी तरस रखूंगा आप दसे जादा टीमें बनाते तो आप वहाँ पर कहिना के उनको जरूर लटा कर सकते इस टीम को भी मैं सिर्फ और सिर्फ ग्रांड लिक के लिए सजेस्ट करूंगा स्मॉल लिक के लिए यूज ना करे तो बेटर है फिर भी अगर आपको लगता है कर सकते तो आप पर छोड़ता हूं मैं मुझे तो लगता है कि थोड़ी रिस्की टीम है इस टीम को भी क्लोज करते हैं दस्वी और आखरी टीम हमें देख लेनी है कि दस्वी और आखरी टीम की बात करो तो फिर से डिकॉक प्लासे और रिजवान तीनों मेरे पास रहने आले जो की जबबर्दस फॉर्म है उसके बाद सिर्फ बाबर मतलब इस तर से चार अच्छे खासे गेंबाज भी आप पर रख रहा हूँ जिससे आपको काफी ज्यादा फायदा हो सकता है और देख सकते हैं साइन अफ्रेदी ऐसे है रिस पाकिस्तान के तरफ से टॉप जबबर्दस गेंबाज है उसके बाद रबादा और महाराज आफ कि स्मॉल लिग के लिए भी टीम इतनी बुरी नहीं है फिर भी आप सोच समझ के यूज कीजिएगा तो इस टीम का क्याप्टन मैंने शादाप को बनाया है थोड़ा मतलब अलग सोच है मेरी और रबाडा को वाइस क्याप्टन बना रहा हूँ क्योंकि शादाप एक ऐसा ब तो यहाँ पर ऐसा भी हो सकता है तो इसलिए कईना कई रिस्क लेना जरूरी है अगर आपको ग्राड लिग जितनी है तो रबाडा को वो कैप्टन और हशाबद आपको वाइस कैप्टन भी आप बना सकते है लेकिन शाद आपको बैटिंग भी आने के काफी चांसे से तो इ मुझे अगर आपको लगता है कि अच्छी है तो आप यूज भी कर सकते हैं तो आई होप आपको सबको दस टीमें काफी इंजॉय के होगी काफी बढ़िया लगी होगी आप जरूर वीडियो को लाइक करेंगे साथी साथ चाइनल को सब्सक्राइब हो करके बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लेंगे और साथ साथ टेलेग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हो दोस्तों वहाँ पे जाके उसे जॉइन जरू कर लिजे ताकि दोनों टीमों में कुछ भी चेंजेस रहते हैं तो आपको बता सको किसे ड्रॉप किया गया है उसके जगा पे किसको लिए गया है और एक दो टीमों के और स्क्रिंशाट शेर करने की पूरी कोशिश करूंगा तो आई होब दोस्तों जरूर लाइक करेंगे आज के वीडियो में इतना है मिलते अगले वडियो में तब तक के लिए थैंक्यू और गुडबाई